Hello students, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे trick to find number of unpaired electrons in 3d metal ions. Students, अगर हमें एफ ई ट्रिपल प्लस में कितने unpaired electrons हैं, सी यू डबल प्लस में कितने unpaired electrons हैं निकालना हो तो हमें पहले उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना पड़ता है, बॉक्स बनाने होते हैं और फिर उनमें से इलेक्ट्रॉन्स को निकालते हैं, जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो इस ट्रिक की हेल्प से आप कुछ ही सेकेंड्स में number of unpaired electrons को निकाल सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल सा ट्रिक है। Number of unpaired electrons equals to group number minus charge, यानी कि उस मेटल के ग्रुप नंबर में से चार्ज को माइनस कर देना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमें एम एन डबल प्लस में number of unpaired electron निकालना हो तो कैसे करेंगे? तो एम एन का ग्रुप नंबर होता है सेवन और इसमें चार्ज कितना है प्लस टू, तो हो जाएगा seven minus two equals to five. तो ये हमारा सीधा आंसर हो गया, number of unpaired electrons is equal to five. अगर ये नंबर फाइव से ज़्यादा होता, सिक्स से टेन के बीच, तब हम क्या करते, टेन में से इस नंबर को दोबारा माइनस करते। सपोज हमें एन नंबर मिल जाता तो टेन में से एन को माइनस करते। For example F E plus में number of unpaired electrons निकालना हो तो कैसे करेंगे? आयरन का ग्रुप नंबर है एट और इस पर चार्ज है प्लस वन, तो हो जाएगा eight minus one is equal to seven. अब क्योंकि सेवन फाइव से ज़्यादा है और डी ऑर्बिटल में फाइव से ज़्यादा unpaired electrons नहीं हो सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, ten minus seven is equal to three, तो ये होगा number of unpaired electrons in F E plus. और एग्जाम्पल देख लेते हैं, सी यू डबल प्लस, इसमें कितने unpaired electrons हैं, तो कॉपर का ग्रुप नंबर होता है इलेवन और चार्ज है प्लस टू, तो हो जाएगा eleven minus two equals to nine. अब क्योंकि नाइन फाइव से बड़ा है, फाइव से छोटा होता या फाइव होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, तो फिर से हम वही करेंगे, टेन में नाइन माइनस करेंगे तो मिल जाएगा one. Number of unpaired electrons in C U double plus is one. तो ये था सिंपल सा ट्रिक। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.